हाँ अगला क्वेश्चन जो है बोल रहा है पचास एम एल ए और बी गैस है, ए गैस है उसके कितने दिए आपको पचास एम एल, और बी गैस है उसके भी पचास एम एल दिए, मतलब ईच गैस के पचास एम एल दिए। इसको वॉल्यूम है ना we one we two, okay. और इसमें टाइम कितना लग रहा है, इसमें टाइम लग रहा है 150 सेकेंड और इसमें टाइम लग रहा है 200 सेकेंड, ठीक है। तो अपने को बताना effusing phenol under similar if molecular mass of B is, B का मॉलिकुलर मास कितना है 36 है, तो ए का मॉलिकुलर मास पता करना है। तो मॉलिकुलर मास वाला फॉर्मूला लगा दो M two upon M one, और उसको किसके बराबर रखोगे, उसको रखोगे volume into temperature time upon volume into time. ये फॉर्मूला जो आपको लिखाया था, किसी भी दो फॉर्मूला को बराबर करना पड़ सकता है, वो आपकी सूझबूझ पे निर्भर करेगा कि आप किसको बराबर कर रहे हैं। मॉलिकुलर वेट और वॉल्यूम को बराबर कर दिया, तो मॉलिकुलर वेट और इसका कितना दिया 36, इसमें आ जाएगा एम वन, एम वन अपने को पता करना है। वॉल्यूम वन कितना है, दोनों का पचास एम एल है, वी वन भी पचास है और वी मतलब वॉल्यूम होता है, ठीक है, स्पीड नहीं होता है, मैंने कल गलत बता दिया था। टी टू कितना है दो सौ अपॉन ये भी कितना है पचास और ये कितना है एक सौ पचास, पचास से पचास कट गया, ये से ये कट गया, ये कितना हो गया चार और ये हो जाएगा तीन, कट के चार बटे तीन आ गया, स्क्वायर कर दो दोनों side, thirty six upon M one, चार का स्क्वायर सोलह और तीन का स्क्वायर नौ, तो ये कितना हो गया चार नम छत्तीस और चार सौ सोलह हो गया, नौ इसके मल्टीप्लाई में जाएगा, नौ इंटू नौ अपॉन चार इक्वल टू मॉलिकुलर वेट, आया कि नहीं आया? तो एटी वन अपॉन फोर, इसको एटी ही मान लो आप, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो कितना आ जाएगा बीस आ जाएगा। कितना आ रहा है, कहाँ गलती कर दी, क्यों बीस नहीं आ रहा है? M two upon M one सही तो किए हैं, वी वन टी टू कितना लिया है दो सौ, इसका आंसर अपना सही है, बट ये क्वेश्चन आप देख लेना भले ही 2012 का पेपर आपके पास में हो तो इसका आंसर ऑप्शन में था ही नहीं, इसलिए बोनस गया था उस टाइम। मैंने यहाँ पे ये रेड से कट लगा रखा है, देखो लगा रखा ना, इसका मतलब ये इसका आंसर सही नहीं था एग्जाम में, आंसर इसका बी सी आएगा। ओके, अगला क्वेश्चन बोलता है a certain gas take three time long effuse to helium, मतलब ये क्वेश्चन कर रहे हैं अपन, ये बोल रहा है हीलियम गैस है ना, उससे वो ये कोई गैस है मान लेते एक्स है, वो डिफ्यूज़ होने में हीलियम से तीन गुना टाइम ले रही है, ठीक है, ओके। तो उसका मॉलिकुलर वेट बताना है, तो मॉलिकुलर वेट वाला फॉर्मूला लगा दो, M two upon M one equals to V one T two upon V two T one, यही फॉर्मूला था। एम टू अननोन गैस है, उसका मॉलिक्यूलर वेट अपने को फाइंड करना है। एम वन हीलियम है अपने के लिए, हीलियम का मॉलिक्यूलर वेट चार होता है। वी वन कुछ नहीं बोला, इन्फॉर्मेशन बराबर मान लेंगे, बराबर वॉल्यूम डिफ्यूज हो रहे हैं, ठीक है, कट गया। टी टू, टी टू कितना है गैस के लिए? अगर हीलियम में टी टाइम लग रहा है तो इसमें तीन गुना टाइम लग रहा है, यही तो बात हुआ। हीलियम में अगर टी टाइम लग रहा है तो उसमें तीन गुना लग रहा है। चलो ये टी से टी कट गया, तीन बच गया, स्क्वायर कर देंगे तो M two upon four equals to nine, दोनों साइड स्क्वायर कर लिया तो एम टू कितना हो जाएगा, चार नम छत्तीस। ये दो हज़ार बारह का क्वेश्चन है, उसी फॉर्मूले से सारे क्वेश्चन हो रहे हैं जो मैंने आपको फॉर्मूला एक बड़ा सा फॉर्मूला लिखा था ना, उसी फॉर्मूले से सारे क्वेश्चन होते हैं, कोई ज़्यादा बड़ा फॉर्मूला आता नहीं है इसमें। और बाकी अगर कोई इक्का दुक्का क्वेश्चन बच भी जाएगा ना तो फिजिक्स वाले के टी से हो जाता है वो। ओके, अगला क्वेश्चन करते हैं। ए और बी गैस है, ए और बी गैस है, दोनों डिफ्यूज होती है। ओके, बीस एंड इसमें टी इसका कितना लग रहा है, बीस सेकेंड, और इसका लग रहा है दस second. The molecular mass of A, A का फोर्टी नाइन है और बी का पूछ रहा है, पता करना है। तो बस मॉलिक्यूलर वेट वाला फॉर्मूला लगा दो ना, M one upon M two equals to V one T two upon V two T one. Volume के बारे में इन्फॉर्मेशन नहीं दी है, सेम वॉल्यूम लिखा है, तो चलो वॉल्यूम सेम है, वी वन से we to cut जाएगा। तो एम वन कितना दिया है, फोर्टी नाइन, एम टू अपने को पता करना है बी का मॉलिक्यूलर वेट। टी टू कितना दिया है, दस सेकेंड, टी वन कितना दिया है, बीस सेकेंड। वन जीरो से वन जीरो कट जाएगा, वन बाई टू स्क्वायर कर दोगे तो forty nine upon M two equals to एक बटे चार होगा कि नहीं होगा? होगा। चार को इससे मल्टीप्लाई में भेज दो तो इसको पचास मानोगे तो पचास इंटू चार कितना हो जाएगा, दो सौ। तो एम टू कितना हो गया, दो सौ। ऐसा तो कुछ ऑप्शन में ही नहीं है, क्यों? तो अपन कहाँ गड़बड़ी कर रहे हैं, रुकिए रुकिए रुकिए, अपन कुछ गड़बड़ कर रहे हैं तो देख लेते हैं, कोई बात नहीं। ए और बी गैस है, ठीक है, टाइम इसको बीस सेकेंड लग रहा है, इसको दस सेकेंड लग रहा है, और उसके बाद में ए का मॉलिक्यूलर वेट फोर्टी नाइन है और बी का पूछ रहा है अपने से, तो M one upon M two equal to T two upon T one, volume तो बराबर था, हटा दिया उसको, ठीक है, ये हो गया। M two upon M one होता है फॉर्मूले में, मैंने M one upon M two लिखा है, M two upon M one होता है। ओके, तो एम टू अपने को पता करना है और यहाँ फोर्टी नाइन आएगा, यहाँ गड़बड़ की थी अपन ने, M two upon M one नहीं लिखा था उसको गलती से, तो एम टू स्क्वायर कर देंगे तो M two upon forty nine, इधर हो जाएगा वन बाई फोर, तो एम टू इक्वल टू कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन अपॉन फोर, पचास मान लोगे इसको तो कितना हो जाएगा, पचास का बट्टे चार, पचास का आधा पच्चीस, पच्चीस का आधा साढ़े बारह, साढ़े बारह कौन सा ऑप्शन, सेकेंड ऑप्शन। ओके, सारे क्वेश्चन वही हैं, उसी तरीके से होने वाले होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन बोलता है gaseous mixture was prepared to taking equal mole of CO and NO2। CO के मोल और N2 के मोल बराबर है, ऐसा बोला है। Total pressure of one, P total कितना है, वन है। तो पार्शियल प्रेशर, अभी पार्शियल प्रेशर का फॉर्मूला बताया था, किसी का भी पार्शियल प्रेशर चाहिए तो उसके मोल ऊपर रखो, इसके बराबर मोल है तो बराबर है मतलब एन मान लिए, नाइट्रोजन के मोल एन अपॉन नीचे total mole N plus N into one. हाँ आसानी से हो गया, एन ऊपर है एन, नीचे हुआ टू एन, एन से एन कट जाएगा तो कितना हो गया one by two, one by two यानी पॉइंट फाइव। एक डायरेक्ट फॉर्मूला है पार्शियल प्रेशर का, उसी से आंसर निकल जा रहा है। ये 2011 में आया था, वापस 2020 में रिपीट हुआ पार्शियल प्रेशर का। ये केमिकल इक्विलिब्रियम में पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ उसके बार बार पूछ रहा पता नहीं क्यों। ओके, अगला क्वेश्चन है, देखो ये क्वेश्चन इसके फॉर्मूले वगैरह जो वो गैस लियम गैस रूल वगैरह आते हैं वो मैंने फिजिक्स में कवर किए। अब bubble air is under water, एक बबल का एयर है पानी के नीचे दबा हुआ है, ये मान लीजिए पानी है और इसके नीचे दबा हुआ है ऐसे। पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड एंड प्रेशर, यहाँ पे इसकी कंडीशन क्या है, प्रेशर इसका कितना है 1.5 बार है और टेम्परेचर इसका 15 डिग्री सेंटीग्रेड है। Okay, rise to the surface, अब ये सरफेस की तरफ ऊपर आ जाता है बबल, कोई दिक्कत नहीं है आपको इसकी सरफेस के ऊपर में आ रहा है, कोई दिक्कत होनी भी नहीं चाहिए, आने दो इसको ऊपर, ठीक है। अब ये ऊपर आ गया, नीचे से ऊपर आ गया, अब यहाँ ऊपर आते ही इसका ऊपर इसको गर्मी लगी, कितना हुआ टेम्परेचर 25 डिग्री हो गया 15 से, और पहले यहाँ 1.5 था, अब प्रेशर कितना हो गया है 1 बार हो गया। And the what will happen volume of the bubble, volume में क्या चेंज हुआ होगा, यहाँ वी मान लेते हैं, अब यहाँ कितना वॉल्यूम होगा वो अपन पता कर लेंगे, इसको यहाँ वी डैश मान लेते हैं। तो P V equals to N R T होता है, तो P V upon N R T equals to P dash V dash upon N dash R dash R T, ऐसे कर सकते हैं सॉल्व, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसके लिए आइडियल गैस इक्वेशन, इसके लिए आइडियल गैस की इक्वेशन बराबर कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका प्रेशर कितना है 1.5, बार को नहीं चेंज करना क्योंकि इधर भी तो वही है, मान लो इसको बार करने करने के लिए 10 की पावर 5 से मल्टीप्लाई करोगे तो इधर भी 10 की पावर 5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। जब इक्वल का साइन होता है तो चेंज करने यूनिट कन्वर्जन का कोई महत्व नहीं रह जाता। ये 1 है, वॉल्यूम we माना है, यहाँ वी डैश है, एन और आर, एन तो कुछ बोला नहीं तो मोल बराबर मानेंगे, आर भी गैस कांस्टेंट है बराबर है, ठीक है। अब टेम्परेचर कितना था पहले 15 डिग्री सेंटीग्रेड, 15 डिग्री सेंटीग्रेड को अगर आप बदलोगे तो कितना हो जाएगा 288 केल्विन, ठीक है। और यहाँ 25 हो गया तो 288 में और ऐड कर लो 10, 298 हो जाएगा। तो वी डैश अपॉन वी कितना आ गया, कितना फ्रैक्शन आ गया, सॉल्व करोगे इसे वी, ये N R N R cut जाएगा, हो जाएगा two ninety eight upon into one point five upon two eighty eight. Two ninety eight और टू एटी एट कितनी बार भाग जाएगा इसमें, एक बार भाग जाएगा। देखो सीधी सी बात, एक बार भाग जाएगा, जाएगा कि नहीं जाएगा? फिर कुछ पॉइंट वॉइंट लगाओगे तो फिर कुछ और आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? तो इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो ये आएगा करीब आपका वन पॉइंट सिक्स। सॉल्व कर लेना, बाकी कोई ऑप्शन ही नहीं ना। टू पॉइंट फाइव क्या इसको भाग करते ही दो टू पॉइंट फाइव हो जाएगा क्या? नहीं होगा। कम हो जाएगा क्या? नहीं होगा। वन और कम हो जाएगा क्या? नहीं। मैंने तो सीधा ऊपर देख करके लिख दिया ऊपर ऑप्शन से, क्योंकि यहाँ वन, वन आएगा और वन को वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा? वन पॉइंट फाइव ही तो आएगा, है कि नहीं भाई? टू नाइन्टी एट में आप टू एटी एट का डिवाइड कर रहे हो तो आंसर कितना आएगा? वन। वन को वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा? वन पॉइंट फाइव तो आएगा। हाँ, वो ये वन पॉइंट फाइव से थोड़ा सा हल्का सा, वन से थोड़ा हल्का सा ज़्यादा है तो ये वन पॉइंट फाइव से हल्का सा ज़्यादा आ जाएगा। इतना डिवाइड करके कौन बैठेगा? इतना तो आपको भी माइंड, मतलब माइंड काम करता है आपका भी। ये P V equals to N R T से सॉल्व कर लो, ठीक है। हाँ, which of the following mixture gases does not Dalton's law partial pressure? कौन सी गैसेस हैं जो डाल्टन रूल के फॉलो नहीं करती हैं? अब इसका एक अजीब सा कारण है, हम्म, याद कर, ये बहुत पुराना क्वेश्चन है, पहले थ्योरी में था अब नहीं है। सी एल टू और एस, एस ओ टू क्या होता है, इसका रीजन बताता हूँ। सी एल टू और एस ओ टू अगर साथ में होती है ना तो वो रिएक्शन कर लेती हैं और रिएक्शन करे बना देती हैं S O C L two बना लेती है, S O, S O two C L two बना लेगी, सल्फर क्लोराइड बना लेगी। अब जो आपस में गैस रिएक्शन कर लेगी वो कभी भी डाल्टन्स रूल को फॉलो नहीं करेगी। डाल्टन रूल हो गया, वो सॉल्यूशन वाला एक रूल हो गया, ये सब, ठीक है। अगला है effusion N two would be one point then S O two. अब इफ्यूजन की रेट का टेम्परेचर के साथ में क्या रिलेशन है, ये एक क्वेश्चन है ना। ओके, अगला क्वेश्चन जो अभी ना यही है। हाँ, तो आप ये कर सकते हैं कि अपन जो एस्केप वेलोसिटी वगैरह पढ़ते थे ना, एस्केप वेलोसिटी याद करो, क्योंकि ये, ये इफ्यूज होके क्या कर रही है, एस्केप ही तो कर रही है। तो V equals to three R T upon molecular weight था, तो टेम्परेचर के क्या था, V is proportional to under root T, कोई बात नहीं है। तो V one upon V two equals to T two upon T one हो जाएगा क्या? कोई चीज़ प्रोपोर्शनल है तो उसके ऐसे लिख सकते हैं ना दो, दो चीज़ों के लिए। Rate of effusion N two would be, rate ऊपर एन टू का लिख दिया, ठीक है, वी एन टू और नीचे लिखेंगे V S O two. V N two का S O two at, V N two का अपने को दिया नहीं है टेम्परेचर, पता करना है।
ठीक है, नहीं दिया, पता करना है। Sorry, T one upon T two आएगा, फिर इसे गलत क्यों लिख रहा हूँ, T one upon T two, क्योंकि डायरेक्टली था ना। तो टी वन तो पता करना है, टी टू दिया है पचास डिग्री सेंटीग्रेड, पचास को टू सेवेंटी थ्री में ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, पचास plus two seventy three, three twenty three. अब V N V N two की जगह क्या लिखोगे, ये बोला जितना टाइम उसको इफ्यूजन में बोल रहे हैं, one point six two five V S O two upon V S O two equals to T one upon three twenty three. ये कट जाएगा आपस में। अब देखो स्क्वायर करोगे दोनों दोनों साइड, तो सोलह का स्क्वायर करोगे, ठीक है, तो आपका आंसर आ जाएगा। ओके, फिर भी अगर आंसर नहीं आए साथ में तो मॉलिकुलर वेट को भी साथ में लेना, मॉलिकुलर वेट को भी लेना पड़ेगा। तो V one upon V two equals to T one upon M one into T two upon M two. इससे अगर नहीं आए तो ये काम में ले लेना। अगला वही पचास एम एल वी हाइड्रोजन दे दिया आपको, कितना पचास एम एल, और वी टू कितना दिया है ऑक्सीजन का, ये ऑक्सीजन है और ये हाइड्रोजन है, कितना दिया है चालीस एम एल। वॉल्यूम दे दिया अलग अलग। इसको कितना टाइम लग रहा है, इसको टाइम लग रहा है बीस मिनट, और इसका टाइम अपने को पता करना है। तो सिर्फ फॉर्मूला पता, फॉर्मूला लगा दो ना, M two upon M one equals to V one T two upon V two T one. M two कौन है, ऑक्सीजन है, कितना हो जाएगा बत्तीस, ये क्या है हाइड्रोजन, कितना होगा दो, इक्वल्स टू वी वन कितना दिया है पचास एम एल, टी टू कितना दिया है पता करना है, और वी वन वी टू कितना दिया है चालीस एम एल, और ये कितना दिया है time T two sorry T one बीस मिनट। और इसको सॉल्व कर दो, अंडर बत्तीस बटे दो कितना हो जाएगा सोलह, सोलह का अंडर रूट कितना आएगा बाहर चार, ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा और ये नीचे हो जाएगा अस्सी, तो five T equal five T upon अस्सी होगा। तो टी इक्वल टू कितना हो जाएगा चार इंटू अस्सी बटे पाँच, पहले इसको मल्टीप्लाई से डिवाइड काट दो, कट करके काट दो, आठ चौक बत्तीस, तीन सौ बीस हो गया बटे पाँच, छः पंजे तीस और फिर दो बचा, चार पंजे बीस, सिक्सटी फोर। तो ऐसा आसानी से क्वेश्चन हो जाते हैं, कोई बड़ी बात है नहीं। ओके, गर्मी बहुत ज़्यादा लग रही है आज। Under the condition will pure, ये क्वेश्चन पता नहीं क्यों डाल दी भैया ने साथ में, ये ऐसे नहीं आते क्वेश्चन अब।
यहाँ से मैंने डाले थे क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हटाने को बोला था मैंने, उन्होंने डाल दिया सीधा। अगला question, the rate of diffusion in ratio. अरे R one upon R two ही पूछ ले सीधा, तो कितना होगा? कुछ नहीं पता इनके बारे में, तो मॉलिक्यूलर वेट तो पता है ना, M two upon M one. M two कितना है, कौन है, दो नंबर पे ओ टू है, कितना हो जाएगा बत्तीस। इसका मॉलिक्यूलर वेट कितना होगा, सल्फर का ब-, उम, सोलह दूने बत्तीस प्लस बत्तीस चौंसठ, कितना हो गया वन बाई टू रूट में। आसान क्वेश्चन, डिफ्यूजन का रेट पूछा था, सिंपल मॉलिक्यूलर वेट से निकाल दिया। बोलता है डिफ्यूज थ्रू, डिफ्यूज है ना, सेम रेट से डिफ्यूज होगी। अब सेम रेट से डिफ्यूज होने के लिए अपने को गैस में क्या होना चाहिए, मॉलिक्यूलर वेट सेम होना चाहिए। सीधी सी बात है, R is proportional to one upon molecular weight, है कि नहीं डिफ्यूजन के लिए। तो मॉलिक्यूलर वेट किसका किसका सेम है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। ओके, तो मॉलिक्यूलर वेट किसका किसका है सेम, आप पता कीजिए। एनओ और एनओ का कितना, नाइट्रोजन का सात और इसका होता है आठ, सात आठ पंद्रह, सॉरी नाइट्रोजन का चौदह और इसका होता है सोलह, चौदह और सोलह कितना हो जाएगा तीस। इसका कितना होगा बारह और सोलह, बारह और सोलह कुछ अट्ठाईस होगा, तीस, और इसका कितना हो जाएगा फोर्टी फोर होता है इसका, तो मुझे याद है। एन एच थ्री और पी एच थ्री का तो कभी बराबर हो ही नहीं सकता, क्योंकि हाइड्रोजन का बराबर है, नाइट्रोजन और फॉस्फोरस बराबर थोड़ी, तो इसको भी हटा दो। एन ओ का कितना था तीस, इसका कितना हो गया बारह और बारह चौबीस और छः तीस। यस, इनके मॉलिकुलर वेट बराबर है, मॉलिकुलर वेट बराबर है तो R one upon R two equals to M two upon M one, M two और एम वन बराबर होंगे तो रेट इनकी बराबर आ जाएगी। ओके, मॉलिकुलर वेट बराबर होते हैं तब उनका बराबर होता है। अब इनका इफ्यूजन प्रेशर मतलब, अ, इनके डिफ्यूज होने का रेट बताना है, तो डिफ्यूजन का रेट क्या है, मॉलिकुलर वेट के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, है कि नहीं है। जिसका मॉलिकुलर वेट ज़्यादा होगा वो ईजिली डिफ्यूज नहीं हो पाएगी। सबसे ज़्यादा मॉलिकुलर वेट यहाँ पर आपको किसका मिलेगा, आपको मिलेगा सी ओ टू का। सी ओ टू का मॉलिकुलर वेट कितना होता है forty four. N H three का कितना होता है, एन एच थ्री का मॉलिकुलर वेट होता है, अ, चौदह और तीन सत्रह। ऑक्सीजन का कितना होता है बत्तीस। तो सी ओ टू का मॉलिकुलर वेट सबसे ज़्यादा है तो सी ओ टू सबसे पीछे, फिर आ जाएगा एन आपके पास में ओ टू गैस, उसका मॉलिकुलर वेट ज़्यादा है तो ये उसका ए का वैल्यू नहीं पूछ रहा है, ए का ऑर्डर नहीं पूछ रहा है, याद रखना, ये पूछ रहा है डिफ्यूजन का रेट, डिफ्यूजन में ये आ जाएगा। फिर आएगा एन एच थ्री, और हाइड्रोजन सबसे हल्की है तो वो सबसे आसानी से डिफ्यूज हो जाएगी। ठीक है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंसेप्चुअल है, मैं आपको करवाता हूँ। बोलता है a bottle of dry ammonia, a bottle of dry hydrogen, दो बोतल बनी हुई है, ठीक है। बारिश आ रही है चार घंटों से पिछले, यार बोतल क्यों नहीं बन रही, चलो बनाते हैं बोतल। ये एक बोतल है, ये दूसरी बोतल है, ठीक है, ये दो बोतल्स हैं। इस पहली बोतल में एन एच थ्री है अमोनिया, और दूसरी बोतल में है हाइड्रोजन गैस, कोई दिक्कत नहीं। कनेक्टेड थ्रू अ ट्यूब, इनको एक ट्यूब से कनेक्ट किया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है अभी तक। Are open simultaneously both end. अब यहाँ है ना, यहाँ प्लग लगा हुआ है, इसको बंद किया हुआ है, यहाँ पे भी प्लग लगाया हुआ है, इसको बंद किया हुआ है। इसके अंदर एन एच थ्री गैस भरी हुई है और इसके अंदर में हाइड्रोजन गैस भरी हुई है। ठीक है, दो अलग अलग गैस भरी हुई है इसमें। ओके, अब बोलता है बोथ एंड वाइट, अब जैसे ही है ना अमोनिया और हाइड्रोजन गैस है, सॉरी हाइड्रोजन गैस नहीं है, एच सी एल है, hydrogen chloride, long are open, इन दोनों को एंड कर दे, ओपन करते हैं। तो ये बोलता है, अब मैं क्वेश्चन समझाता हूँ। एक एन एच थ्री है की बोतल है, एक एच सी एल की बोतल है, दोनों बोतल भरी हुई है और वो आपस में एक ट्यूब से कनेक्ट है और उनके मुंह के ऊपर में एक कॉर्क लगा, मतलब बंद है। फिर अपन क्या करते हैं, दोनों को एकदम सडनली ओपन करते हैं। तो सीधी सी बात है, एन एच थ्री घूम करके इधर जाएगी और एच सी एल घूम करके इधर जाएगी, और जब ये दोनों रिएक्शन मिल, मिलेगी, N H three plus H C L मिलेगी दोनों गैसेस, तो ये आपस में रिएक्शन करेगी और फ्यूम बनाएगी, बनाएगी फ्यूम। तो वो फ्यूम आपको कहाँ देखने को मिलेगा? देखो, अगर एच सी एल फटाफट पहुँच यहाँ पहुँच गई और एन एच थ्री यहीं रह गई तो छल्ला यहाँ बन जाएगा, फ्यूम यहाँ बन जाएगा। मान लेते हैं कि एन एच थ्री थी ना, ठीक है, अगर आपकी एन एच थ्री फटाफट से पहुंच गई यहाँ और एच सी एल बस यहीं पहुंच पाई तो फ्यूम यहाँ बन जाएगा। मान लेते हैं कि एन एच थ्री यहाँ पहुँची, ये यहाँ पहुँची तो बीच में फ्यूम बन जाएगा। तो पहुँचेगी कौन ज़्यादा, जिसका मॉलिक्यूलर वेट, मॉलिक्यूलर वेट के अकॉर्डिंग बात पहुँच, ये पहुँचेंगे, क्योंकि डिफ्यूजन किसका ज़्यादा होगा, जो हल्की होगी, इसका मॉलिक्यूलर वेट सत्रह होता है और इसका होता है थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव। तो इसका मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा है, इसका मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा है तो इसका डिफ्यूजन का रेट क्या हो जाएगा, R is proportional to one upon molecular weight. जिसका मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा उसका डिफ्यूजन का रेट कम, तो एन एच थ्री फटाफट से डिफ्यूज होकर के यहाँ आ जाएगी, आएगी, ये इतना सा ऊपर बढ़ेगी, यहाँ तक आएगी, तब तक यहाँ आ जाएगा। मतलब कि एन एच थ्री का मॉलिक्यूलर वेट कम था तो उसकी डिफ्यूजन रेट ज़्यादा थी, तो फटाफट से एच सी एल की बोतल के पास में आ गई, तो फ्यूम कहाँ बनेगा, एच सी एल की बोतल के पास में बनेगा। ओके, अगला, ए किसको दिखाता है, बी किसको दिखाता है, बी दिखाता है वॉल्यूम को, सॉरी कॉलिजन नहीं, volume occupied by the molecules. अगला क्वेश्चन, अरे ये तो डायरेक्ट फॉर्मूला ही पूछ लिया इसने, rate R one upon R two क्या होता था, M two upon M one होता था, बाहर आता था P one upon P two, direct formula जो था। अगला क्वेश्चन, पचास एम एल ए का और चालीस एम एल बी का, चालीस एम एल, और temperature condition molecular weight A का मॉलिकुलर वेट दिया आपने कुछ सिक्सटी फोर और बी का पूछ रहा है, तो डायरेक्ट फॉर्मूला लगाओ ना डिफ्यूजन वाला, टाइम के बारे में कुछ नहीं बोला तो टी वन टी टू साम मान लेंगे, V one into T two upon V two upon T one equals to M two upon M one, ये होगा कि नहीं होगा फॉर्मूला। टाइम के बारे में नहीं दिया कुछ, सेम मान लो, जिसे सेम नहीं दी होती है ना उसको सेम मान लेते हैं। V one upon V two कितना हो गया, पचास बटे चालीस, टाइम सेम मान लिया। एम टू अपने को कितना पता करना है, एम वन कितना दिया है सिक्सटी फोर, पाँच बटे चार हो जाएगा, इसको सॉल्व करोगे तो स्क्वायर करोगे बाद में पच्चीस बटे सोलह equals to M two upon sixty four, और ये हो जाएगा सोलह सौ के सौ सेट चार, चार इंटू पच्चीस सौ, तो एम टू कितना आ जाएगा सौ। आसान क्वेश्चन है, उसी फॉर्मूले पे आता है। अब अगला बोलता है डिफ्यूजन ऑफ ए, डिफ्यूजन का रेट दिया है, ए का डिफ्यूजन कितना है फाइव टाइम ऑफ बी, ठीक है, तो डेंसिटी का रेशियो पूछ रहा है, तो अपन डेंसिटी के बारे में क्या फॉर्मूला पढ़ के आए थे, R one upon R two equals to D two upon D one पढ़ के आए थे अंडर रूट में, तो R one upon R two का रेशियो कितना हो जाएगा, इससे निकालोगे तो R A upon R B आ जाएगा पाँच, आएगा पाँच, तो D two upon D one कितना आ गया पाँच, तो D two upon D one चाहिए तो इसका स्क्वायर कर दो तो कितना आ जाएगा पच्चीस। अपने को D one upon D two चाहिए, ए और बी का रेशियो, तो D one upon D two कितना हो जाएगा एक बटे पच्चीस। ओके, अगला क्वेश्चन, अब ये क्वेश्चन आप आराम आसानी से कर लोगे, ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। अगला question, density of gases in the ratio of, density का रेशियो ये है तो डिफ्यूजन का रेशियो क्या होगा, R one upon R two equals to D two upon D one, ठीक है। लेकिन अपने को क्या दिया है, D one upon D two दिया है, अपने को क्या चाहिए, D one upon D two दिया अपने को वन बटे सोलह, तो D two upon D one कितना हो जाएगा, इसका उल्टा कितना हो जाएगा सोलह, अंडर रूट में सोलह आ जाएगा, तो R one upon R two कितना आ जाएगा four, four is to one. एक इसको दिखाता है, बोलता है एक ही यूनिट, मतलब ए के बारे में अपने को बातें पूछ रहा है, ए किसको दिखाता है, फोर्स को दिखाता है, ए टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करता है, बिल्कुल फोर्स नहीं करेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑल। तो यहाँ पे ख़त्म होता है। ए एंड बी की यूनिट आपको आनी चाहिए, ए और बी की यूनिट कैसे निकालेंगे एक बार निकाल के बता देता हूँ मैं आपको। ए और बी की यूनिट लास्ट क्वेश्चन फॉर्मूले में ही वंडर वाल इक्वेशन का आ गई, ये रही।
देखिए आपको दो वीडियो में ही चैप्टर खत्म हो गया, ये बहुत छोटा चैप्टर था और एक क्वेश्चन यहाँ से आएगा ही आएगा। देखो प्रेशर के अंदर सिर्फ प्रेशर ऐड कर सकते हैं, तो प्रेशर का जो फॉर्मूला होगा वही इसका होगा A N square upon volume का स्क्वायर। प्रेशर का क्या लिखोगे, ए बराबर क्या हो जाएगा, ए बराबर हो जाएगा pressure into volume square upon number of mole का स्क्वायर। प्रेशर मतलब एटीएम, वॉल्यूम मतलब लीटर और नीचे आ गया मोल का स्क्वायर, ये इसका यूनिट हो गया। बी का यूनिट क्या होगा, V equals to N B, तो बी इक्वल्स टू हो जाएगा V by N litre per mole. तो ए और बी के ये यूनिट थे, आप कर लोगे आराम से, ये सब फॉर्मूले हो गए हैं आपके लिए अच्छे से। और चैप्टर खत्म होता है। नेक्स्ट चैप्टर अपन लेंगे रेडॉक्स और उसके बाद में लेंगे आयनिक इक्विलिब्रियम। इतना मैं आपको करवाने वाला हूँ।